हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। ओके दोस्तों, इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है और स्किप ज़रा सा भी नहीं करना है। आज की वीडियो बहुत amazing क्यों होने वाली है हम आपको बताएंगे। दोस्तों आज की वीडियो में सबसे पहले तो एक ऐप है जो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके दोस्तों, जैसे ही आप प्ले स्टोर पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको सर्च करना है, इस नाम से ये ऐप आपको मिल जाएगी। ओके दोस्तों, बहुत amazing है ये ऐप, यूज़ कैसे करनी है मैं आपको बताऊंगा। ओके दोस्तों, क्यों amazing है मैं आपको बताऊंगा। ये फॉन्ट इमोजी फॉन्ट कीबोर्ड के नाम से आपको मिल जाएगी। ये बहुत ही ज़्यादा amazing है दोस्तों। आप इसे जैसे ही इंस्टॉल कर लेंगे तो ये आपसे कुछ सेटिंग्स इनेबल करने को बोलेगा। ओके दोस्तों, सेटिंग इनेबल करने के बाद आपको इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आपको ये एक डेमो तरीके का बोलेगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, जनरली आपके मोबाइल में इस तरीके का कीबोर्ड आता है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इस ऐप की मदद से आप यहाँ पे इस तरीके से कीबोर्ड यानी कि बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक बटन पे क्लिक किया और मेरा कीबोर्ड पूरी तरीके से चेंज हो गया। ओके दोस्तों, इस तरीके से ये बहुत सारे फॉन्ट यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। ये तो एक तरीके के इमोजी टाइप है जो आप व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं इनकेस अगर आप चाहते हैं। इसके अलावा अगर आप फ़ॉन्ट वगैरह चेंज करना चाहते हैं, जो कि आपने जनरली देखा होगा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम वगैरह पे डिफरेंट टाइप के फ़ॉन्ट आते हैं, तो वो यहीं से ऐसी ही एप्लीकेशन से आते हैं। ओके दोस्तों, तो आप इस एप्लीकेशन को एक चांस दे सकते हैं, सर्च कीजिएगा गूगल प्ले स्टोर पे जाके, जैसा मैंने बताया। ओके दोस्तों, और इस तरीके से आप यहाँ पे बहुत ही amazing फ़ॉन्ट देख पाएंगे। ओके दोस्तों, जो भी आप टाइप करेंगे टेस्ट, इस तरीके से आप देख पाएंगे। ओके दोस्तों, फ़ॉन्ट अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो मल्टीपल फ़ॉन्ट सिंगल लाइन में आप ऐड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगता है। ओके दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे इमोजी देखने को मिल जाएंगे आपको इस तरीके से। अभी तो ये तो फ़ॉन्ट ही चल रहे हैं। ओके दोस्तों, अपसाइड डाउन बहुत ही कूल फ़ॉन्ट आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे। ओके दोस्तों, इस तरीके से अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो ये भी कर सकते हैं। ये भी काफ़ी कूल फ़ॉन्ट है। यहाँ पे यहाँ पे बहुत सारे फ़ॉन्ट है। सबसे अच्छी पॉजिटिव बात इसकी यही है। ओके दोस्तों, अब कुछ वर्ड्स जैसे आपको काट के करने होते हैं, जिन ऐसे वर्ड्स की मुझे बहुत ज़रूरत पड़ती है तो मैं ऐसे वर्ड को यूज़ कर सकता हूँ। देखिए इस तरीके से, जो कि काफ़ी कूल लगते हैं। ओके दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे मैंने आपको बताया डिफरेंट टाइप ऑफ इमोजीज़ मिल जाती हैं। ये तो आपकी इमोजी आपको व्हाट्सएप पे जनरली मिल ही जाती हैं। इसके अलावा आप जैसे ही यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे आपको ये डिफरेंट टाइप के आइकॉन मिल जाते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये देख सकते हैं फ़ोन वगैरह, ये सारे आइकन जो आपको जनरली व्हाट्सएप वगैरह पे नहीं मिलते हैं। ओके दोस्तों, इनको आप यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये एप्लीकेशन सिर्फ यहीं काम नहीं करती, बल्कि ये अदर थर्ड पार्टी जितनी भी ऐप है उन पे भी काम करेगी। चलिए अपन आ जाते हैं व्हाट्सएप पे। व्हाट्सएप पे आने के बाद दोस्तों एक काम करते हैं, अपन यहाँ आ जाते हैं। ओके दोस्तों, चलिए एक काम करते हैं, कोई जनरली एक चैटिंग ले लेते हैं। अब देखते हैं दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ भी टाइप करता हूँ, ये देखिए वो सारी चीज़ें यहाँ पे भी आ जाती हैं। ओके दोस्तों, ये देखिए ये सारी चीज़ें अगर आप भेजना चाहें तो आप भेज सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगते हैं। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, ये एप्लीकेशन काफ़ी सही लगी मुझे, तो जनरली बहुत अच्छी लगी ये एप्लीकेशन। अगर आप यूज़ करना चाहें तो इन्हें यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ज़रा सा भी फॉन्ट वगैरह चेंज करना है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके लिए ध्यान रखिएगा परमिशन देनी पड़ती है, परमिशन जैसे ही आप दे देंगे आप ये सेटिंग यूज़ कर पाएंगे, ये fonts वगैरह आप यूज़ कर पाएंगे। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों समझ में आया होगा किस तरीके से इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल है, काफ़ी अच्छी है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, प्ले स्टोर पे जाना है, आपको सर्च करना है फॉन्ट इमोजी के नाम से, तो ये एप्लीकेशन इस तरीके का आइकॉन आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि इसका आइकन भी काफ़ी, जो इसका आइकन दे रखा है वो भी काफ़ी अच्छा है। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छा लोगो है इसका, तो आप यूज़ करेंगे तो आपको पता रहेगा बहुत अच्छी एप्लीकेशन है ये। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। ओके दोस्तों, तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, उससे ही हमें नोटिफिकेशन, उससे ही आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी फर्दर आने वाली वीडियोस की, और हमें मोटिवेशन मिला करेगी नई अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने की। तो बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing ऐप्स के साथ, टिप्स के साथ, ट्रिक्स के साथ और सेटिंग्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।